गाइस MWC 2018 में हुआ था Asus का Zenfone 5 Lite smartphone launch और इंडिया में ये phone कुछी दिन बाद होने वाला है launch और गाइस इस device में Asus Zenfone 5 Lite में हमें देखने को मिलता है दो प्रोसेसर variant जो कि है एक है Qualcomm Snapdragon 430 का और दूसरा है Qualcomm Snapdragon 630 का और गाइस इसका प्राइस हम एक्सपक्त कर सकते है इसका 430 वर्म है Snapdragon 430 वर्म है पहले हम आशा कर सकते हैं कि हमें देखने को मिले वह 14,000 की larger range में और जो 630 का वर्म स्नेप्डागों 630 का वर्म है वहम आशा कर सकते हैं कि वह device हमें 17,000 की нравится range में तो आज मैं करूँगा इस भीडियो में Asus Zenfone 5 Lite और Honor 9 Lite की Specification Based Comparison और इससे पता लग चाहेगा कि आपको कौन सा स्मार्टफून लेने में ज्यादा फायदा होगा आप क्या Honor 9 Lite लेंगे या फिर वेट करेंगे Asus Zenfone 5 Lite का तो गाज, without a string anymore time, let's get started तो गाज, सबसे पहले बात करते हैं इस दोनो डिवाइस की डिस्प्ले और डिजाइनिंग की तो इस बारे में दोनो डिवाइस ही खास है, दोनो डिवाइस का डिजाइन है बहुत ही उनिक, बहुत ही प्रिमियम लगता है ये दोनो डिवाइस ही और इन दोनो डिवाइस में हमें देखने को बिलता है फुली ग्लास बैक पैनल जो बहुत ही प्रिमियम लगता है इसके बज़े से ही बहुती प्रिमियम लगता है glass back panel की बज़े से तोowैस designing की side से दोनों device तो अच्छा है बहुती प्रिमियम लगता है लेकिन glass back panel की बज़े से वहाँ पे पिछे की तरह glass back panel की बज़े से बहुत ही fingerprint magnet होता है और अगर यह device गिर जाए तो टूट भी सकता है लेकिन इसे छोड़के device तो बहुत ही लगता है premium फर्स्ट इंप्रेशन बहुत ही अच्छा होने वाला है इन दोनों device का ही और गाइस बात करा अगर display size की तो honor 9 light में हमें देखने को मिलता है 5.65 इंच का एक full HD plus display और गाइस यह device आता है 19 x 9 aspect ratio के साथ जो बहुत ही टॉल है और बड़ा भी है और गाइस दोनों device में ही हमें dual front camera और dual rear camera देखने को मिलता है और जो fingerprint sensor है वो हमें देखने को मिलता है rear panel में इन दोनों device में ही honor 9 light और ISO Zenfone 5 light में फी तो गाइस ओवार और design तो बहुत ही अच classification की तो honor 9 light में हमें देखने को मिलता है किरीन का 659 processor जो कि एक optacool CPU जो बहुत ही अच्छा है वो हुई का honor का खुद का processor है और यह processor हम देखे honor 7x में भी और गाइस बात कर आगर अगर देखने को मिलता है दो दो प्रोसेसर भेरियांट जो कि एक है Qualcomm Snapdragon 430 और दूसरा है Qualcomm Snapdragon 630 का variant तो गाइस नॉर्माली 430 जो है Asus Zenfone 5 Lite का 430 है उससे ज़्यादा पावर्फुल है honor 9 light की किरीन की 659 processor लेकिन जो Asus की 630 processor है वो ज़्यादा पावर्फुल है honor की उस device से तो गाइस आप बात करते इन दोनों device की ram storage variant की तो यह दोनों device ही आता है 3GB प्लस 32GB और 4GB प्लस 64GB ram variant RAM storage variant के साथ और यह दोनों device में ही हमें देखने को मिलता है Android Oreo तो गाइस यह तो clear ही है कि Asus Zenfone 5 का जो 430 version है Snapdragon 430 का version है वो उससे ज्यादा पावर्फुल है honor का यह device लेकिन Asus का जो 630 वाला version है वो ज्यादा पावर्फुल है honor 9 light से तो गाइस बात कर रहते हैं आप camera section की बार और इन दोनों device में सबसे अच्छा इन दोनों device में अच्छा camera हमें देखने को मिलता है Asus Zenfone 5 Lite में और सेंसर्स की तो sensor हमें देखने को मिलता है honor 9 light में 13MP का rear camera setup और वह ही setup हमें देखने को मिलता है front में 13MP plus 2MP और गाइस अब बात करते हैं Asus Zenfone 5 Lite की camera section की बाल में तो Asus Zenfone 5 Lite की rear में हमें देखने को मिलता है 16 Megapixel प्लस 8 Megapixel का camera setup जिसमें से जो 8 Megapixel का sensor है वो है एक wide angle lens और गाइस बात करें अगर front की तो front में भी हमें बहुत ही अच्छा camera setup अब देखने को मिलता है जो कि है 20 Megapixel प्लस 8 Megapixel और जो 8 Megapixel का camera sensor है वो है एक wide angle lens तो गाइस इन दोनों device में सबसे अच्छा इन दोनों device में अच्छा camera हमें देखने को मिलता है Asus Zenfone 5 Lite में इसमें कोई शक नहीं तो गाइस अब बात करते हैं इन दोनों device की battery section की बारे में तो Honor 9 Lite में हमें देखने को मिलता है 3000 mAh का battery capacity और गाइस Asus Zenfone 5 Lite में हमें देखने को मिलता है 3300 mAh का battery capacity तो गाइस क्लियरली इस section में विनर है Asus Zenfone 5 Lite और गाइस अब बात करते हैं इन दोनों device की pricing और availability के बारे में तो Honor 9 Lite को तो अब flip card की flash cell से ले सकते हो और इसका जो 3GB प्लस 32GB वाला variant है वो हमें मिलता है 10999 में और जो 4GB प्लस 64GB वाला variant है वो हमें मिलता है 14999 में तो गाइस अगर आप ये device लेना चाहते हो तो नीचे link आपको मिल जाएगा वो मेरा affiliate link है अगर आपको खरिदना है तो उस link से ही खरिदने और गाइस बात कर अगर ASUS Zenfone 5 Lite की तो वो device इंडिया में अभी launch नहीं हुआ है लेकिन हम आशा कर सकते कि वो device हमें मिले March की end में या फिर April के शुरू में या फिर middle में और गाइस बात कर अगर pricing की तो यह expected price है कि इसका जो 430 वाला variant है Snapdragon 430 वाला जो variant है ASUS Zenfone 5 Lite का वो हमें मिल सकता है 14,000 की price range में और गाइस जो 630 का variant है Snapdragon 630 का जो variant है ASUS Zenfone 5 Lite का वो हमें मिल सकता है 17,000 की price range में तो गाइस अगर आप लोग अभी कोई smartphone लेना चाहते हो तो आप मैं बोलूँगा की आप वेट कर लो अगर यह ASUS डिवाइस 13,000 की price range में आता है तो यह device value for money होगा लेकिन अगर pricing थोड़ा ज़्यादा होता है तो कुछ नहीं कर सकते और गाइस यास यास का और दो डिवाइस आने वाला है लेकिन अगर इसका budget थोड़ा ज़्यादा होता है इसका price थोड़ा ज़्यादा होता है तो यह value for money नहीं होता तो गाइस यह depends करता है आपकी budget और needs के ओपर completely और गाइस आप मुझे बताना नीचे comment section में कि आपको इन दोनों device में कौन सा रिवाइस ज्यादा पसंद आया है और अगर आप प्रस्ट को डिवाइस लेना चाहते है तो आप कौन सा रिवाइस लेंगे तो गाइस बस इतना ही इस वीडियो में आशार रखते ही कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जाए लाइक और शेयर और गाईस अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो करें चैनल को भी सब्सक्राइब तो गैस बस इतना ही इस वीडियो में मेरा नाम है श्रीकत और मैं मिलता हूँ आप से एक और नहीं और एक्साइटिंग वीडियो में तब तक लिए जाए हिंद बंदे मातर में